Hello and welcome you all dear students. Triangles पे ये हमारा थर्ड वीडियो लेक्चर है। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे area of triangle. Previous two lectures अगर आपने नहीं देखे हैं, सबसे पहले उनको जरूर देखिएगा, फिर जाके आपको इस लेक्चर की समझ आएगी। अगर आपको इन सारे लेक्चर्स की पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम पे जाओ, वहां पे सर्च करो Malik Tutorial ऑफिशियल, उस ग्रुप को ज्वाइन करो, वहां पे आपको पीडीएफ प्लस इन क्लासेस के रिलेटेड सारी अपडेट मिल जाएंगी। Now let us start. ये हमारे पास एक ट्रायंगल है ए, बी और सी। जो हमारे पास ए एंगल है ना, इसके अपोजिट जो साइड है इसको हम लेते हैं ए, बी के अपोजिट जो साइड होती है जनरली हम लेते हैं इसको बी, और सी के अपोजिट जो साइड है इसको हम लेते हैं सी। ठीक है। नाउ अगर आपको कोई कहेगा इस ट्रायंगल, जो हमारे पास ट्रायंगल ए बी सी है, इसका आप पेरीमीटर फाइंड करो। पेरीमीटर क्या होता है? सिंपल आपने याद रखना है, जो इस ट्रायंगल की बाउंड्री है ना, यानी ए बी सी और इतना यहां तक जो इसकी बाउंड्री है, इसी को हम कहते हैं पेरीमीटर। तो पेरीमीटर कैसे निकालेंगे? सिंपल हम ये जो साइड हमारे पास है इनको हमने प्लस करना है, यानी A plus B plus C, तो ये हमारे पास निकलेगा perimeter of triangle A B C. Now अगर हम इस, ये जो हमारे पास पेरीमीटर है इसका अगर हम हाफ करेंगे, यानी इसका अगर हम आधा करेंगे, तो ये हमारे पास क्या बनेगा? ये बनेगा सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर। ठीक है, और जिसको हम डिनोट करते हैं एस के साथ, S is equal to A plus B plus C upon two. हमारे पास पहला फॉर्मूला जो एरिया का होता है, अगर आपको किसी भी ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है तो वो होता है हेरोन्स फॉर्मूला। हेरोन्स फॉर्मूला क्या होता है? जहां पे area of triangle is equal to under root S into S minus A into S minus B into S minus C. जहां पे एस क्या है वो सेमी पेरीमीटर, यानी A plus B plus C upon two, और ए बी सी क्या है, ये साइड्स ऑफ ट्रायंगल है। ओके, तो ये हमारे पास हो गया पहला फॉर्मूला, और ये हम ज्यादातर स्केलन ट्रायंगल में इस्तेमाल करते हैं जहां पे कोई भी साइड इक्वल नहीं होती है। उसके बाद सेकंड नंबर पे, now let us suppose that ये हमारे पास एक ट्रायंगल है triangle A B C, इसके अपोजिट ये वाली साइड हम लेंगे, इसके अपोजिट ये वाली साइड और इसके अपोजिट ये वाली साइड लेंगे, ठीक है। अगर हम इसकी हाइट देखेंगे तो इसकी हाइट ही आएगी हमारे पास। अगर ये हमारे पास कोई पॉइंट डी है तो ये इस ट्रायंगल की क्या आएगी, हाइट। इसको हम एल्टीट्यूड भी कहते हैं। अगर हमारे पास किसी ट्रायंगल की हाइट या किसी ट्रायंगल का एल्टीट्यूड गिवन होगा तो उस केस में उस ट्रायंगल का हम एरिया कैसे फाइंड करते हैं, तो एरिया हमारे पास आएगा one upon two base into height. अब यहां पे बेस क्या है और हाइट क्या है। हाइट तो आपको पता है, जो अल्टीट्यूड होगा वही हाइट होगी, और बेस क्या होगी, जिसके ऊपर ड्रॉ किया होगा वो क्या होगी, बेस होगी। अगर हम इसको इस तरह करेंगे ड्रॉ, अगर इसको मैं नाम रखूंगा एच वन, अगर इसको नाम रखूंगा मैं एच टू, ठीक है, तो यहां पे इस वक्त फार्मूला क्या बनेगा, ये भी इसी तरह से वन अपान टू, इस वक्त जो बेस है वो रहेगी बीसी इनटू और हाइट रहेगी एच वन, ठीक है। या आप यहां से भी ड्रा कर सकते हो, यहां से यहां की तरफ, कहीं से भी आप ड्रा कर सकते हो। जहां पे आपको बेस गिवन होगी, आपने देखना है कौन सी बेस गिवन है, कौन सी आपको हाइट गिवन है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप अपना फार्मूला इस्तेमाल कर सकते हो। और यही सेम फार्मूला राइट ट्रायंगल में भी इस्तेमाल होता है, क्योंकि राइट ट्रायंगल इस तरह की होती है जहां पे हमारे पास अल्टीट्यूड और बेस गिवन होगी, तो वहां पे आप one upon two base into height वहां पे फार्मूला अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद नंबर थ्री, और एक चीज आपको याद रखनी है, अगर हम यहां पे कोई सी भी हाइट और बेस, अगर हमारे पास सारे यहां पे गिवन हो गए, यानी सारी बेसेस भी गिवन है, सारी हाइट्स भी गिवन है, तो उस केस में यहां पे हम कुछ भी अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज सभी केसेस में जो एरिया है वो इक्वल आता है, ठीक है, ये आपको यहां पे याद रखना है। उसके बाद हम बात करेंगे इक्विलेटरल, इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो area of an equilateral triangle, यानी वो ट्रायंगल जिसकी सारी साइड्स क्या हैं, इक्वल हैं, तो वो हमारे पास आएगा root three upon four into side का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको तीन फार्मूलाज याद रखने हैं। अब हम इन्हीं के बेसिस पे कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
यहां पे मैंने इन फार्मूलाज को अच्छे से लिखा है। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, what is the area, correct to one decimal आपने लेना है, of a triangle whose base is 21.4 centimetre and height is 15.5 centimetre. यहां पे हमारे पास बेस और हाइट गिवन है, तो यहां पे एरिया का कौन सा फार्मूला हम इस्तेमाल करेंगे? यहां पे हेरोन फार्मूला इस्तेमाल नहीं करेंगे या इक्विलेटरल ट्रायंगल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि one upon two into base into height. और देखो ये क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखो one upon two into base क्या है 21.4 इंटू हाइट हमारे पास है 15.5, ठीक है। करो जरा इसको सिंप्लीफाई, टू वन जा टू, टेन टू जा ट्वेंटी, फिर वन बचता है तो फोर्टीन, तो सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है। तो हमारे पास बनेगा ten point seven into fifteen point five. अब यहां पे आप मल्टीप्लाई कैसे करोगे, जहां से इजी हो जाएगा, इसको ब्रेक डाउन करो। देखो टेन प्लस जीरो पॉइंट सेवन यही है ना, लिख सकते हो, इंटू फिफ्टीन पॉइंट फाइव, इसको और इसको मल्टीप्लाई करो, आपके पास बनेगा वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव प्लस इसको और इसको आप मल्टीप्लाई करो, आपके पास बनेगा टेन पॉइंट एट फाइव, ठीक है। अब इन दोनों को प्लस करो one sixty five point eight five, तो यहाँ पे हमारे पास वन सिक्सटी पॉइंट, देखो यहाँ पे फाइव है तो ये एक आगे जाएगा, यानी one sixty five point nine. तो हमारे पास जो थर्ड ऑप्शन है ये आएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, two sides of a triangle are 12.8 metre and 9.6 metre. If the height of the triangle is 12 metre corresponding to 9.6 meter, then what is then what its height corresponding to 12.8 meter? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो हमारे पास यह है ट्रायंगल, ट्रायंगल ए बी और सी, ठीक। अब यहां पे क्या हुआ है, two sides of a triangle, यहां पे दो साइड्स गिवन है। मैं अगर ये लूंगा 12.8 मीटर और ये लूंगा 9.6 metre. If the height of the triangle is 12 metre, अब यहां पे हाइट भी हमारे पास गिवन है, ठीक है। यहां पे 12 मीटर हाइट है, लेकिन किसके कॉरस्पॉन्डिंग 9.6, जहां पे 9.6 है ना इसी के कॉरस्पॉन्डिंग, यानी ऐसे।
अपनी मर्जी से आपने इसको ड्रा नहीं करना है, जैसा यहां पे गिवन है वैसे हमने ड्रा करना है। तो ये हमारे पास है 12 मीटर, किसके कॉरेस्पॉन्डिंग? 9.6 के corresponding. Then what its height corresponding to 12.8, अब हमने बतानी है यहां से, यानी 12.8 के कॉरेस्पॉन्डिंग हाइट क्या होगी। ठीक है, सिंपल आपने फार्मूला अप्लाई करना है 1/2 बेस इंटू हाइट। अब इसको देखो आप, जहां पे हमें दोनों चीजें गिवन है, हम लिखेंगे 1/2, ठीक है, बेस हमारा फार्मूला इंटू हाइट। यही फार्मूला हमारे पास है, बिल्कुल है। देखो 1/2 बेस यहां पे ये वाली है, ठीक है, यानी बीसी, यानी कि 9.6 इंटू हाइट क्या है, हाइट है 12। ये इक्वल होगी। मैंने आपको बोला था ना, आप कोई सी भी बेस और हाइट पकड़ो, एरिया हमेशा इक्वल होता है। तो अब अगर हम ये वाला पकड़ेंगे ना, ठीक है, यानी ये बेस और ये हाइट वो भी इक्वल होगा, यानी वन अपान टू इंटू अगर बेस हम लेंगे 12.8 इंटू हाइट ये लेंगे एच, तो ये दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब आपको सिंप्लीफाई करना है, आराम से आपकी हाइट निकल जाएगी। तो ये और ये पहले स्टेप में कैंसिल हो गई, ठीक है। तो आपके पास कितना बचा, अगर मैं इसको लिखूंगा 96/10 इंटू, क्योंकि जब ये डेसिमल खत्म होगा तो 1 और इसके आगे एक डिजिट और एक जीरो, तो ये हमारे पास इसी तरह से इसको भी मैं करूंगा इंटू एच। अब ये वाला 10 और ये 10 खत्म हो गया, ठीक है, कैंसिल आउट हो गया। उसके बाद इसको मैं इस साइड लूंगा, तो बनेगा 96 into 12 upon 128 is equal to H. करो इसको सिंप्लीफाई फटाफट। तो इसको डायरेक्ट मैं यहाँ पे करता हूं, इसको सिंप्लीफाई करे करके आएगा एच हमारे पास 9 आएगा, ठीक है। यहाँ पे कैंसिल आउट करो, वो इजी है, आपको आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट आंसर लिखता हूं, हाइट आपके पास कितनी आती है 9, यानी second option is the correct answer. Next question, what is the perimeter of a right angled triangle whose sides are 20 root 3 and 15 root 3 centimeter? यह हमारे पास राइट ट्रायंगल है, यहां पे दो साइड्स गिवन है, लेकिन कौन कौन सी साइड गिवन है, मेकिंग 90 डिग्री, वो साइड जो 90 डिग्री एंगल बना रही है। हमारे पास 90 डिग्री एंगल यहां पे बन रहा है, इसका मतलब ये वाली साइड और ये वाली साइड हमारे पास गिवन है। एक को रखेंगे हम 20 रूट थ्री एक को रखेंगे 15 रूट थ्री, अपनी मर्जी से, चाहे आप इसको यहां पे रखो, इसको यहां पे रखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ यहां पे इसको आपने असाइन वैल्यू नहीं करनी है। क्यों? क्योंकि ये 90 डिग्री एंगल नहीं बना रही है ना, यहां पे लिखा है आपके पास वो साइड गिवन है जो मेकिंग 90 डिग्री, जो एंगल 90 डिग्री बना रही है, ठीक है, ओके। अब आपको निकालना है perimeter of a right angled triangle. आपको पेरीमीटर निकालना है। पेरीमीटर में आप क्या करते हैं, तीनों साइड को आप प्लस करते हैं, यानी आपको ये वाली साइड चाहिए, फिर आप पेरीमीटर निकाल सकते हो। ओके, नाउ यहां पे एक तरीका आपके पास क्या है, आप लिखोगे हाइपोटेन्यूज का square is equal to this, that is 20 root three का स्क्वायर प्लस 15 रूट थ्री का स्क्वायर। इस तरह से करोगे, लेकिन ये काफी ज्यादा लेंथी हो जाएगा, कैलकुलेशन थोड़ी सी टिपिकल हो जाएगी। यहां पे हम क्या करेंगे, पाइथागोरियन ट्रिपलेट का इस्तेमाल करेंगे। कैसे, देखो यहां पे रूट थ्री, यहां पे रूट थ्री, इसका मतलब यहां पे भी रूट थ्री आएगा। एक, अब बचते हैं 15 और 20, 15 और 20। अब देखो आपको यहां पे पता नहीं है कि ये कौन सा ट्रिपलेट बना रहे हैं, आप इनकी रेशियो ले लो, आपको खुद पता चलेगा ये कौन सा ट्रिपलेट बना रही है। अब देखो जरा, फाइव थ्री जार फिफ्टीन और फाइव फोर जार ट्वेंटी, यानी थ्री और फोर। हमारे पास थ्री फोर और फाइव एक ट्रिपलेट होता है ना, जरा यहां पे देखो, मैंने यहां पे रिपीट किए हैं three four five, five twelve thirteen, seven twenty four twenty five, इनको आप एक नजर जल्दी से मारो। तो देखो हमारे पास थ्री फोर फाइव ये हमारे पास ट्रिपलेट है, यानी थ्री और फोर, इसका मतलब फाइव जो है ये हमारे पास नेक्स्ट ट्रिपलेट होगा। अब इन्होंने यहां पे क्या किया है, देखो यहां पे फिफ्टीन है, यानी फिफ्टीन और थ्री फाइव, थ्री फाइव जार फिफ्टीन, ऐसे इन्होंने मल्टीप्लाई किया है। फिर फाइव फोर जार ट्वेंटी, यानी जो एक्चुअल साइड है ना, जो हमारे पास ट्रिपलेट है, यानी थ्री फोर फाइव, जो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, इसको इन्होंने क्या मल्टीप्लाई किया है, फाइव, और एक्चुअल साइड्स आई हैं। इसका मतलब जो मिसिंग वाली साइड है ये है फाइव, इसको भी हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। Five five are twenty five, that is twenty five root three, ये हमारे पास तीसरी साइड आई। अब आराम से इसको प्लस करो, यानी twenty five plus twenty plus fifteen और बाहर से रूट थ्री लगा देना, तो ये आपके पास टोटल कितना बनेगा, ये बनेगा सिक्सटी। तो सिक्सटी रूट थ्री, यानी कि second option is the correct answer. यहां पे एक चीज आपने याद रखी है, रखनी है ना, जो आपके पास साइड्स होंगी जब उनकी आप रेशियो लोगे ना, जिससे आप कैंसिल करोगे उसी से आपने जो आपके पास जो मिसिंग ट्रिपलेट है जो आप फाइंड करोगे उसको आपने मल्टीप्लाई करना है, तो फिर आपके पास आंसर निकल जाएगा। Next question, triangle A B C is right angled at B. हमारे पास एक ट्राइंगल है राइट ट्राइंगल ए बी सी और राइट एंगल बी पे है।
ओके, उसके बाद D is a point of BC, BC के ऊपर एक पॉइंट इन्होंने लिया है D, उसके बाद यहां पे हम इसको ज्वाइन करेंगे such that BC, uh, such that BD is equal to 5 centimeter। BD कितना है 5 सेंटीमीटर, AD 13 सेंटीमीटर और AC 37 centimetre. Find the length of DC, आपको DC की लेंथ फाइंड करनी है। बेसिक तरीका तो इसका ये है कि आप यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। पहले आप पकड़ो ए डी बी, ये वाली ट्रायंगल, आपके पास ये वाली साइड आ जाएगी। उसके आप बड़ी वाले, उसके बाद बड़ी वाली ट्रायंगल आप पकड़ो ए बी सी, तो आपके पास ये वाली साइड भी निकल जाएगी। लेकिन यहां पे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट का इस्तेमाल करेंगे, वहां से जल्दी हो जाएगा। देखो यहाँ पे 5 13, तो हमारे पास एक ट्रिपलेट नहीं होता है 5 12 और 13 बिल्कुल होता है, इसका मतलब ये आएगी 12, ठीक है। उसके बाद दूसरा, अब आप पकड़ो ए बी और सी, यहां पे 12 और 37, इसको भूल जाओ, ठीक है, 12 37, क्या हमारे पास 12 35 और 37 नहीं होता है? जरा यहां पे देखो, देखो 12 35 37, तो 12 35 37, ये हमारे पास ट्रिपलेट बन गया। ये हमारे पास है 12, ये है 37, इसका मतलब यहां से लेके यहां तक ये आएगी 35। अब बी से लेके डी तक तो 5 है, तो ये इधर से ऊपर कितना बचेगा, ये बचेगा 30, तो डीसी हमारे पास आ गया 30, यानी fourth option is the correct answer. Next question, ABC is right angled at B and D is a point on AC. अब ये रहेगा आपका होमवर्क, क्वेश्चन नंबर 5 आपका होमवर्क है। फटाफट से कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर चाहिए। Next question, a ladder 5 metre long is placed in a room so as to reach a point 4.8 metre high on a wall. ये एक दीवार है और यहां पे एक लैडर रखी गई है। ये जो इस लैडर है इसकी जो लेंथ है वो 5 मीटर है और ये कितनी ऊपर है 4.8 मीटर। ये दीवार है 4.8 metre. Okay, and on turning the ladder over to the opposite side, अब इस जो लैडर है इसको क्या किया, क्या किया गया, इसको अपोजिट साइड मोड़ा गया, ठीक है, of the wall without moving the base, और बेस फिक्स रहा, बेस यहां पे हिला नहीं, सीधा इस ये जो हमारे पास सीढ़ी है इसको इस तरफ रखा गया। It reaches a point 1.4 metre high. उस केस में क्या होती है, ये, ये 1.4 मीटर ऊपर जाती है, यानी अब ये इतनी जाएगी।
यहां पे 1.4 और सीढ़ी वैसी की वैसी है, यानी ये 5 मीटर रहेगी। ठीक, उसके बाद what is the breadth of the room, हमने यहां पे बतानी है ब्रेड्थ ऑफ द रूम, यानी कि यहां से लेके यहां तक हमने बताना है इस रूम की ब्रेड्थ कितनी है। एक बार क्वेश्चन फिर समझो। एक लैडर है 5 मीटर लंबी, एक लैडर है, एक सीढ़ी है, उसको एक रूम में रखा गया so as to reach 1.8 metre high on a wall. एक जो हमारे पास वॉल है, एक दीवार है, कितनी है 4.8 मीटर, और यहां पे सीढ़ी रखी गई। उसके बाद इस सीढ़ी को मोड़ा गया और बेस फिक्स रही, बेस को हिलाया नहीं गया, यहां की तरफ रखा गया और यहां पे ये ऊपर कितनी पहुंचती है 1.4, सॉरी 1.4 मीटर हाई ऊपर पहुंचती है। अब आपने बतानी है ब्रेड्थ ऑफ द रूम। यहां पे आपके पास दो राइट Triangles बनी, ये और ये, ठीक है, इसको रखता हूं मैं नाम ए बी सी डी और ई। आपके पास दो ट्रायंगल, दो Triangles बनी, ई डी सी और बी ए सी। अब यहां पे आप क्या करो, यहां पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो, फिर यहां पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करो, ये वाली साइड भी आएगी, ये वाली साइड भी आएगी, उन दोनों को आप प्लस करो तो आपके पास आंसर निकल जाएगा। लेकिन इसको हम करेंगे पाइथागोरियन ट्रिपलेट के साथ, ठीक है। नाउ सबसे पहले इसको आप पकड़ो, in triangle C A B, B A C कहो या सी ए बी कहो, ठीक है। आपके पास दो, जो दो साइड है 5 और 4.8, 5 रेशियो लेंगे हम 4.8, क्योंकि हमें एग्जैक्ट यहां पे पता नहीं है कि ये कौन सा ट्रिपलेट है। देखो अब यहां पे क्या है, डेसिमल है, डेसिमल के बाद एक डिजिट, इसको आप डायरेक्टली यहां पे हटा के इसको यहां पे एक जीरो लिख सकते हो। जितने यहां पे डेसिमल के बाद डिजिट होंगे उतने यहां पे आप डायरेक्ट जीरो बढ़ा सकते हो जब इसको यहां पे खत्म करोगे, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व करो, देखो यहां पे किस तरह से सॉल्व हो जाएगा, 25 टू जार 50 और 24 टू जार 48। अब ये हमारे पास निकल गया ना 24, तो यहां पे क्या होता था, यहां पे हमारे पास एक ट्रिपलेट होता था, वो है 7, 24 और 25 है ना हमारे पास ट्रिपलेट। ओके, ये हमारे पास निकल गया। लेकिन यहां तक हम पहुंचे कैसे, हमारे पास जो एक्चुअल है ना वो हमने देखना है। इनको आप मत देखना कि 24 को क्या मल्टीप्लाई करोगे तो 48 आएगा, नहीं, 24 को क्या मल्टीप्लाई करोगे कि 4.8 आएगा। क्या मल्टीप्लाई करोगे, देखो 24 को मल्टीप्लाई करोगे आप 0.2, फिर जाके आपके पास आएगा 4.8। तो जो आपके पास 7 है जो मिसिंग था इसको आपने मल्टीप्लाई करना है 0.2 से, ठीक है। तो ये आपके पास आएगा 1.4, यानी ये जो लेंथ है ये आई 1.4। ओके, इसी तरह से आप यहां पे इसको पकड़ो तो आपके पास इस वक्त क्या है, यहां पे है five is to one point four, ठीक है। तो इसी तरह से इसको भी आप सिंप्लीफाई करो, तो जब इस डेसिमल को यहां से हम हटा देंगे तो यहां पे क्या बनेगा, ये 50 बनेगा, ठीक है ना। तो fourteen one jar, sorry, seven to jar fourteen और ट्वेंटी फाइव टू जार फिफ्टी, तो यहां पे भी वही हमारे पास बन रहा है, तो सेवन ट्वेंटी फाइव और मिसिंग क्या है फिर 24, ठीक है। ये हमारे पास पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। अब देखो यहां पे 7 को आप क्या मल्टीप्लाई करोगे, 1.4 आएगा, तो यहां पे भी आप 7 को मल्टीप्लाई करोगे 0.2 से, तो जो 24 जो मिसिंग ट्रिपलेट था उसको भी आपने 0.2 से मल्टीप्लाई करना है, तो आपके पास क्या आएगा यहाँ पे 4.8। अब आप आराम से कर सकते हो इसको और इसको करो प्लस 4.8 प्लस 1.4 6.2, तो ये आपके पास आएगी required breadth of the room, यानी third option is the correct answer. Next question, the area of an equilateral triangle is four root three centimetre square. हमने बताना है पेरीमीटर। नाउ हम जानते हैं हमारे पास जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है उसका जो फार्मूला है वो क्या है, root three upon four into side square, ठीक है ना। ये हमारे पास एरिया का फार्मूला है, बट ये किसके इक्वल है, यहाँ पे एरिया गिवन है ना, इसका मतलब दोनों क्या है, इक्वल है, ठीक। रूट थ्री और रूट थ्री कैंसिल, ठीक है। तो हमारे पास बचा side square upon four is equal to four, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, फोर फोर जार सिक्सटीन, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिखूंगा फिर 16। जब स्क्वायर इधर जाएगा तो रूट बनेगा, तो साइड हमारे पास क्या निकलेगी, रूट सिक्सटीन, तो 16 का रूट होता है 4, तो हमारे पास साइड निकल गई 4। अब आप आराम से पेरीमीटर निकाल सकते हो। इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एक साइड क्या होती है, इक्वल होती है। अगर ये 4 होगी, ये भी 4, ये भी 4, तो टोटल बन गया हमारे पास 12 centimetre. That is B option is the correct answer. Next question, find the area of an isosceles triangle whose base is 54 centimeter and each equal size is side is 45 centimeter. ये हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल वो ट्रायंगल होती है जहां पे दो इक्वल साइड्स होती हैं, ए, बी और सी। यहां पे बेस कितनी है, 54 सेंटीमीटर और इक्वल साइड्स हैं 45, 45।
देखो मैंने स्टार्टिंग में बोला था जहां पे आपके पास तीन साइड्स गिवन होती हैं, अगर आपको एरिया फाइंड करना है तो हेरोन्स फार्मूला का इस्तेमाल करो, ठीक है। लेकिन जो हेरोन फार्मूला है ना वो हमारे पास लास्ट है, वो हम पहले इस्तेमाल नहीं करते हैं बिकॉज वहां से कैलकुलेशन बहुत ज्यादा टिपिकल हो जाती है, ठीक है। यहां पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कोशिश करेंगे क्या यहां पे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। अगर हम वैसे करेंगे तो फिर हमें वहां पे जाने की जरूरत नहीं है। तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या करोगे आप, जब भी आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल आएगी आपने क्या करना है, यहां पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रा करना है, ठीक है। यानी जो यहां पे 90 डिग्री एंगल बनाए और ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों इक्वल हो जाएं। अब ये टोटल थी 54, तो अब क्या बनेगी, अब ए से डी तक 27 और डी से बी तक भी 27 सेंटीमीटर बनेगी, ठीक है। अब जरा आप कोशिश करो in triangle ADC, triangle ADC, इसमें हमारे पास 27, 45, ठीक है ना। यहां पे हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट इस्तेमाल करेंगे, वरना अगर आपको नहीं है फिर आपको यहां पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करनी है और ये वाली साइड आपको फाइंड करनी है। अगर हमारे पास पाइथागोरियन ट्रिपलेट निकल गया तो हम इसको आराम से कर सकते हैं। जरा देखो, थ्री से हो रहा है, नाइन से हो रहा है, nine three are twenty seven and nine five are forty five, तो हमारे पास तो आराम से ट्रिपलेट निकल गया, यानी थ्री फोर और फाइव, मिसिंग हमारे पास फोर था। लेकिन इन्होंने यहां पे जाने के लिए क्या किया है, nine three nine are twenty seven, तो फोर को भी हम मल्टीप्लाई करेंगे नाइन के साथ, नाइन फोर जार थर्टी सिक्स, तो ये आपके पास निकल गई थर्टी सिक्स, ठीक है। अब आप आराम से इसको निकाल सकते हो, one upon two base into height करके, ठीक है। तो ये हमारे पास आएगा वन अपान टू, बेस है हमारे पास ट्वेंटी सेवन इंटू हाइट है थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स। अब यहां पे दो ट्रायंगल है, एक यहां से ट्रायंगल, एक यहां से, तो इसको आप टू से मल्टीप्लाई करो, बस ये था आपके पास, ये टू और ये टू कैंसिल, तो 27 मल्टीप्लाई बाय 36, इन दोनों को फटाफट से मल्टीप्लाई करो और आपके पास आंसर निकल जाएगा। जल्दी से इसको मल्टीप्लाई करो, ये आएगा 972, ठीक है। सिक्स सेवन forty two, unit place पे टू, तो यहां पे आपको पता चल जाएगा। Hence third option is the correct answer. अब आप एक काम करना, इसको जरा आप हेरोन फार्मूला से भी करना, फिर आपको खुद पता चलेगा वहां पे कितनी ज्यादा कैलकुलेशन है और यहां पे आप कितने बच जाओगे अगर आपने पाइथागोरियन ट्रिपलेट याद किए हो। इसी तरह से हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पे भी आइसोसेलेस ट्रायंगल है एबीसी, एबीसी हमारे पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है, जहां पे ए बी सी, जहां पे A B is equal to A C है, ठीक है, and AD is a perpendicular to BC, और एडी एक परपेंडिकुलर है बीसी के ऊपर। If AD is equal to 12 centimetre and the perimeter of triangle ABC is equal to 36, और इस पूरी ट्रायंगल का जो पेरीमीटर है वो है 36 centimetre, then the length of BC। अब आपने क्या बतानी है, बीसी की लेंथ बतानी है। देखो अब आपने क्या करना है, यहां पे है ना 12, आपने देखना है क्या आपके पास कोई ऐसा पाइथागोरियन ट्रिपलेट है जहां पे बीच में कहीं पे 12 आता है। जरा बताओ मुझे। एक है ना कि हमारे पास होता है 5, 12 और 13, है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो इसका मतलब अगर हम इसको 5 रखेंगे ये हमारे पास 13 आएगा, क्योंकि हाइपोटेन्यूज 13 सबसे बड़ा आएगा, ठीक है ना। तो इसी तरह से इस ट्रायंगल में भी हम देखेंगे 13 और 5। अब आपने यहां पे वेरीफाई भी करना है, जो पेरीमीटर है ना वो आपके पास 36 आना चाहिए। पेरीमीटर क्या होता है, तीनों साइड को प्लस करो, जरा प्लस करो, 13 और 13 26, तो फिर 5 5 10, ये बनता है 36। बिल्कुल ये हमारे पास करेक्ट आ गया। अब आप आराम से then the length of BC, यहां पे तो आपको सिर्फ बीसी की लेंथ निकालनी थी, तो बीसी की लेंथ कितनी आ गई, 10 सेंटीमीटर। बस हमारा काम हो गया, यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट आंसर है। Next question, the two sides of a triangle are 40 centimetre and 41 centimetre. हमारे पास एक ट्रायंगल है जहां पे दो साइड, एक है 40 दूसरी है 41। If the perimeter of triangle is 90 centimetre, और पेरीमीटर कितना गिवन है, पेरीमीटर हमारे पास गिवन है 90 सेंटीमीटर। तो जरा मुझे आप बताओ ये वाली साइड कितनी आएगी, अगर मैं रखूंगा ए बी और सी। हम जानते हैं पेरीमीटर क्या होता है, सभी साइड को हम प्लस करते हैं, यानी 40 प्लस 41 और plus A B is equal to 90। ये हमारे पास पेरीमीटर है ना, गिवन है यहां पे, ठीक है। तो A B is equal to 90 minus इन दोनों को प्लस करो, फिर इस साइड लो, ये हमारे पास बनेगा 81। तो ए बी हमारे पास क्या आ गया, 9, ठीक है। तो ए बी हमारे पास आ गया 9। अब आपके दिमाग में एकदम से घंटी बजनी चाहिए, आपको लगना चाहिए यार ये तो मैंने कहीं पे देखा है, 9 40 41।
ये भी तो हमारे पास पाइथागोरियन ट्रिपलेट है। अगर ये पाइथागोरियन ट्रिपलेट है इसका मतलब ये हमारे पास क्या है, राइट ट्रायंगल है। बस हमारा काम हो गया। अब यहां पे भी हम इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये हमारे पास आइसोसेलेस ट्रायंगल नहीं थी, लेकिन यहाँ पे पाइथागोरियन ट्रिपलेट बन गया, तो यहां पे भी हम वो वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो हमारे पास है one upon two base into height. अब यहां पे इस तरह की ट्रायंगल है, यहां पे तो कहीं पे 90 डिग्री आपको अच्छे से दिख भी नहीं रहा है, तो अब आपको कैसे पता चलेगा बेस और हाइट कौन सी है? तो यहां पे जो सबसे बड़ी साइड है ना वो है हाइपोटेन्यूज, वो हमारे पास है 41। बस इसको आपने नहीं लेना है, बाकी दो को आप ले लो, यानी one upon two into forty into nine. इसको आप सिंप्लीफाई करो, जो भी आंसर आएगा कमेंट करके मुझे आप बता देना। नेक्स्ट अब हम सीखेंगे कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट क्या है, वो है स्टीवर्ट, स्टीवर्ट्स थ्योरम। अब स्टीवर्ट्स थ्योरम क्या कहती है, ये थ्योरम है related to cevian of a triangle. कल मैंने आपको बोला था सीवियन ऑफ अ ट्रायंगल क्या होते हैं। ये हमारे पास एक ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है ए बी और सी, ठीक है। अगर हम यहां से अपोजिट साइड तक, ठीक है, एक लाइन ड्रा करते हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, सीवियन कहते हैं। अगर let us suppose that ये जो सीवियन मैंने ड्रा किया इसका नाम मैं रखूंगा एक्स, ये जो साइड है ये हो गई ए, ये साइड है बी और ये साइड है यानी ए बी, पूरी साइड है सी। और अगर मैं रखूंगा बी डी को मैं रखूंगा एम और डी ए को नाम रखूंगा एन, तो उस केस में जो स्टीवर्ट थ्योरम है वो क्या कहती है, वो कहती है ये ए और एन, इसको आपने मिलाना है, आपने लिखा है ए स्क्वायर एन, उसके बाद बी और M plus B square M is equal to, उसके बाद आपके पास बचता है ये और ये एक्स स्क्वायर सी प्लस फिर M N C, M N C. ये आपको थ्योरम याद रखनी है, काफी काम आएगी और इससे भी आपकी कैलकुलेशन काफी ज्यादा शॉर्ट होगी। सिंपल आपने याद रखना है, जो यहां पे है उसको यहां के साथ मिलाओ, ए स्क्वायर एन फिर B square M is equal to फिर एक्स स्क्वायर सी फिर प्लस एम एन सी। तो ये हमारे पास क्या है, स्टीवर्ट थ्योरम। अब हम इसके बेसिस पे क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन हमारे पास है, in the given figure find the length of AC. यहां पे हमारे पास फिगर है, हमने एसी यानी बी की लेंथ फाइंड करनी है, तो यहां पे हम स्टीवर्ट थ्योरम अप्लाई करेंगे। कैसे, देखो ये और ये, यानी कि बी स्क्वायर इंटू थ्री फिर प्लस ये और ये, यानी इसका स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस, यानी सिक्स का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय नाइन।
is equal to फिर ये और सी, सी हमारे पास क्या होती है, यहां से यहां तक पूरी लेंथ, वो कितनी है 9 10 11 12, यानी पूरी हमारे पास ए से लेके बी तक कितनी लेंथ है वो 12 है, यानी हमारे पास 5 और 12, यानी 5 स्क्वायर इंटू 12, ठीक है। देखो जरा यहां पे एक्स स्क्वायर इंटू सी, यही यहां पे हमने किया, प्लस उसके बाद होता था एम एन सी, यानी 9 मल्टीप्लाई बाई 3 इंटू 12। बस अब आप आराम से इसको सिंप्लीफाई करो, ठीक है। तो देखो हमारे पास यहां पे b square into three plus three three, six का स्क्वायर है तो thirty six into nine is equal to five का स्क्वायर twenty five into twelve plus, इसको ऐसे ही रखो अभी। देखो यहां से हम थ्री कॉमन निकालेंगे, थ्री कॉमन निकलेगा, बाहर पे आएगा b square plus thirty six multiply by three, क्योंकि यहां पे हमने थ्री निकाला बाहर, थ्री थ्री जार नाइन is equal to, यहां से भी हम थ्री कॉमन निकालेंगे, उससे हमारी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। तो यहां पे आएगा ट्वेंटी फाइव इंटू फोर, क्योंकि फोर थ्री जार ट्वेल्व, ठीक है, प्लस यहां से हम थ्री बाहर निकालेंगे तो नाइन इंटू ट्वेल्व बचेगा। अब ये वाला थ्री और ये वाला थ्री कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, तो हमारे पास आएगा b square plus thirty six three jar कितना होता है, सिक्स थ्री जार एटीन, थ्री थ्री jar nine, one hundred eight हमारे पास, ठीक है। तो is equal to twenty five four jar hundred plus twelve nine jar one hundred eight, ये भी आएगा, ठीक है। इसको इस साइड लो तो b square is equal to hundred plus one hundred eight, और ये जब इधर जाएगा तो माइनस वन हंड्रेड एट, ये और ये खत्म हो जाएंगे, यानी plus one hundred eight minus one hundred eight खत्म हो गए, आपके पास बचा हंड्रेड, यानी b is equal to under root hundred. जो यहां पे स्क्वायर था ये इधर आ गया तो हंड्रेड का रूट होता है टेन, यानी आपके पास b की वैल्यू निकल गई ten, that is A option is the correct answer. Next question अब आपके लिए है क्वेश्चन नंबर इलेवन। सिंपल, जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर टेन में अप्लाई की वैसे ही आपको यहाँ पे थ्योरम अप्लाई करनी है और जो आंसर आएगा कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है in triangle A B C, A B is equal to A C. हमारे पास एक ट्राइंगल है, हमारे पास एक ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए बी और सी, जहां पे A B is equal to A C के बराबर है। D is a point on B C, B C के ऊपर एक पॉइंट है डी।
Okay, if BD is equal to 5 centimetre, अगर BD हमारे पास है 5 सेंटीमीटर, AB है 12 सेंटीमीटर और AD है 8 सेंटीमीटर, AD कितनी है 8 centimetre, then find the length of CD। अब आपको क्या फाइंड करनी है, CD की लेंथ फाइंड करनी है। यहां पे एक स्पेशल केस है स्टीवर्ट थ्योरम का, इसको आप स्टीवर्ट थ्योरम अप्लाई करो, वहां से थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा। सिंस ये हमारे पास एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो आइसोसेलेस ट्रायंगल के लिए एक स्पेशल छूट है, आपने याद रखना है in case of isosceles triangle. तो आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, x square is equal to a square minus m n, बस इतना सा आपको याद रखना है। X square is equal to a square minus m n. A square हमारे पास क्या है, जो दो इक्वल साइड्स हैं उनका आपने स्क्वायर करना है और जो आपने डिवाइड की है उनको आपने मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, आपके पास ये जो बीच में है जो सी वन है ये आपके पास निकल जाएगा। ठीक है, तो अब आप इसको अप्लाई करो, अगर आप इसको स्टीवर्ट थ्योरम से भी करोगे तो वहां से भी हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर, एक्स हमारे पास 8 है तो 8 का square is equal to a, a हमारे पास है दो इक्वल साइड यानी 12, 12 का स्क्वायर माइनस एम एन, ये हमारे पास नहीं है पता, हम लिखेंगे 5 into n. 64 is equal to 144 minus five n, ये इस साइड चला गया तो 64 minus 144 is equal to minus five n. ठीक है, तो इसको आप करो तो आपके पास आएगा 80, तो आएगा minus eighty is equal to minus five n, ये और ये कैंसिल आउट हो गया, तो ये बनेगा eighty upon five is equal to n. ठीक है, तो इसको आप सिंप्लीफाई करो, आपके पास एन की वैल्यू आएगी 16, यानी ये जो डीसी है इसकी लेंथ कितनी है 16 centimetre. Hence first option is the correct answer. Next अब हम सीखेंगे angle bisector theorem. Angle bisector theorem क्या कहती है, अगर हमारे पास एक ट्रायंगल है, कोई भी ट्रायंगल, अगर ये ए बी सी ये हमारे पास एक ट्रायंगल है, तो एंगल बाइसेक्टर थ्योरम कहती है an angle bisector of a triangle divides the opposite side into two segment that are proportional to the other two sides of a triangle. अगर हम यहां पे किसी भी एंगल का एंगल बाइसेक्टर ड्रा करेंगे यहां से यहां तक, ठीक है ना, अब ये जो है ना बीडी और डीसी, ये जो एंगल बाइसेक्टर है ये इस लाइन को डिवाइड करेगा सेम रेशो में, यानी बीडी अपान डीसी, ये जो रेशो होगी ये इक्वल होगी एबी, जो बाकी दो साइड्स हैं एबी अपान एसी।
ये आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। यही कहती है एंगल बाइसेक्टर थ्योरम। एक बार मैं फिर रिपीट करता हूं, आपने क्या करना है, किसी भी एंगल से जब आप एंगल बाइसेक्टर ड्रा करोगे तो अपोजिट साइड को वो डिवाइड करेगी। किस रेशो में, किस प्रोपोर्शन में डिवाइड करेगी, यानी BD अपान DC ये सेम होगा AB अपान AC। ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसके बेसिस पे काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बहुत इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जरा आप खुद देखना कितने ज्यादा इजी क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं। देखो हमारे पास क्वेश्चन है in triangle ABC, AD is the internal bisector of angle A. यहां पे मैं बनाता हूं एक ट्राइंगल ए बी और सी। यहां पे एक एंगल बाइसेक्टर इन्होंने किया ड्रा एंगल ए का D. If BD is equal to 5 centimetre, अगर BD हमारे पास 5 सेंटीमीटर है और BC पूरा यहां से यहां तक BC वो कितना है 7.5 सेंटीमीटर। जरा मुझे बताओ अगर BC यहां से यहां तक पूरा 7.5 है, यहां तक 5 है, तो फिर ये बचेगा 2.5 है ना। Okay, then the ratio AB ratio AC, आपको AB ratio AC find करनी है। तो सिंपल यहां पे कॉन्सेप्ट इस्तेमाल होगा कि हमारे पास जो एंगल बाइसेक्टर है ये इस ये जो हमारे पास साइड है इसको डिवाइड करता है BD same ratio में जो इसकी बाकी दो अपोजिट साइड होती हैं, तो AB अपान AC। और इसको आपने लिखना कैसे है, जैसे BD है ना तो इसके साथ में है AB, तो ये इसी के आगे आएगी, DC है इसके साथ में AC है तो ये इसी के आगे आएगी, क्योंकि कभी कभार उल्टी पुल्टी Triangles होती हैं तो आपने सिंपल याद रखना है जो दो साथ साथ में होती है उनको आपने आमने सामने रखना है। ठीक है, तो बस अब यहां से आप आराम से कर सकते हो। BD आपके पास 5 है अपान DC आपके पास 2.5 है, तो ये आपके पास AB ratio AC। ये जो डिवाइड है ना ये भी रेशो ही होता है, चाहे इसको रेशो में लिखो या डिवाइड, ये दोनों एक ही होते हैं। तो ये हमारे पास बना 5 रेशो 2.5। अभी मैंने आपको बोला था जब यहां से ये हटाओगे इसके बाद एक यहां पे डिजिट है तो यहां पे एक जीरो आएगा, यानी 5 0। करो इसको सिंप्लीफाई, 25 वन जार 25, 25 टू जार 50, तो रिक्वायर्ड रेशो आई हमारे पास टू is to one. ठीक है, तो यहां पे हमारे पास जो फोर्थ ऑप्शन है ये आएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट यहां पे क्वेश्चन है इन ट्राइंगल ABC, यहां पे भी हमारे पास ट्राइंगल गिवन है, ट्राइंगल ए, बी और C. A B is equal to seven, ये हमारे पास सेवन सेंटीमीटर है। B C is equal to ten, B C हमारे पास दस सेंटीमीटर है पूरी यहां से यहां तक। ए सी है eight. If A D is the angle bisector of angle B A C, यानी अगर यहां पे हम बाइसेक्टर ड्रा करेंगे ए डी एंगल बी का, then B D is equal to, अब आपको यहां से यहां तक लेंथ निकालनी है, तो यहां पे भी सिंपल आपको एंगल बाइसेक्टर थ्योरम अप्लाई करनी है। वो क्या कहती है, B D upon D C is equal to A B upon A C, ठीक है। तो ये हमारे पास यहां से रेशो निकल जाएगी, तो B D upon D C is equal to A B कितनी है सेवन और बी सी है एट, यानी आपके पास आएगी सेवन रेशो एट। ये हमारे पास बी डी और डी सी की रेशो आएगी, यानी अगर ये सेवन होगी, ये क्या होगी हमारे पास एट, लेकिन ये यूनिट्स में होगी। ये हमारे पास एक्चुअल लेंथ थोड़ी है, ये हमारे पास रेशो है। हमने यहां पे निकालनी है एक्चुअल लेंथ। तो एक्चुअल लेंथ हम कैसे निकालेंगे, बी से सी तक हमारे पास गिवन है ये टेन सेंटीमीटर है, है ना। हम करेंगे टेन को करेंगे मल्टीप्लाई, हमें कितनी चाहिए बी डी, इसकी रेशो है सेवन, तो सेवन अपान इन दोनों का टोटल यानी एट प्लस सेवन, तो ये हमारे पास कितना आएगा फिफ्टीन। जब हमने रेशो प्रोपोर्शन पढ़ा था, अगर आपने पढ़ा होगा तो ये सब आपको आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप सिंप्लीफाई करो, तो ये हमारे पास आएगा टू फाइव ज़ार टेन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, तो fourteen by three centimetre. That is fourth option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब ये क्वेश्चन रहेगा आपका होमवर्क। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपने होमवर्क करना है और इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए। यहां पे मैं एक हिंट आपको दूंगा, इसका जो करेक्ट है ये सेकंड ऑप्शन है, ठीक है। आपने चेक करके बताना है किस किस का ऑप्शन मैच होता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। यहां पे भी हमारे पास एक ट्राइंगल है, ट्राइंगल एबीसी, ए बी और C. The bisector of angle A, angle A का एक बाइसेक्टर ड्रॉ किया है। If A B is equal to fifteen centimetre, A C is equal to thirteen centimetre, B C is equal to fourteen centimetre, यहां से लेके यहां तक कितना है, पूरा फोर्टीन सेंटीमीटर है। Then D C, जैसे मैंने प्रीवियस क्वेश्चन किया बस वैसा ही क्वेश्चन ये भी है। जल्दी से इसको करो।
पहला काम एंगल बाइसेक्टर थ्योरम आपने अप्लाई करनी है, तो लिखो B D upon D C is equal to A B upon A C, यानी B D upon D C is equal to A B upon A C हो गया ना। तो हमारे पास B D upon D C is equal to A B कितनी है 15 अपान ए सी कितनी है 13, तो आपके पास रेशियो निकल गई 15 रेशियो 13। अब आपको निकालना है डीसी, डीसी निकालनी है, ठीक है। टोटल है 14, तो टोटल है 14 मल्टीप्लाई बाय डीसी कितनी है 13, आगे वाली ना, तो 13 अपान इन दोनों को करो आप टोटल, यानी 28। 14 वन जा 14, 14 टू जा 28, तो 13 अपान 2 कितना होता है 6.5 centimetre. First option is the correct answer. Next हमारे पास क्वेश्चन है in triangle A B C AD is the bisector of angle A. ये भी क्वेश्चन इसी तरह का क्वेश्चन है। ओके, ए बी और सी, ये हमारे पास एक ट्राइंगल है। AD is the bisector of angle A. अगर मैं एडी करूंगा एंगल बाइसेक्टर ड्रा, ठीक है, AD is the angle bisector of angle A. If AB is equal to 5, AB हमारे पास 5 सेंटीमीटर है, AC है 7.5 एंड BC हमारे पास है 10, पूरा यहां से यहां तक 10 सेंटीमीटर, ठीक है। What is the distance of D from the mid point of BC? यहां पे हमने D का डिस्टेंस निकालना है मिड पॉइंट से, ठीक है। ये भी वैसा ही क्वेश्चन है, पहले आप जैसा आप करते हो वैसा ही आप करो, ठीक है। तो हमारे पास होता है BD upon DC is equal to BD upon DC is equal to five upon seven point five, यानी ये बनेगा आपके पास फाइव रेशियो सेवन पॉइंट फाइव, है ना। अगर ये हटा दोगे तो यहां पे आएगा zero, twenty five three, twenty five two jar fifty, seventy five, sorry twenty five three jar seventy five, ठीक है। तो आपके पास आएगी टू रेशो थ्री, ये आपके पास रिक्वायर्ड रेशो आएगी, ठीक है। तो अब आपके पास क्या चाहिए, अब आपको चाहिए लेंथ बी से डी तक, ठीक है। तो बी से डी तक कितनी लेंथ होगी, 2 है ना हमारे पास, यानी 2 अपान 3 और 2 कितना होता है 5, मल्टीप्लाई बाय टोटल लेंथ कितनी है 10, टू वन जा टू, टू सॉरी फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टू टू जा फोर, तो हमारे पास आएगी 4 सेंटीमीटर, यानी यहां से लेके यहां तक कितनी आएगी 4, यानी कि इसको मैं इसको मैं यहां पे रखता हूं, यहां से लेके यहां तक कितना हमारे पास आया, यह आया 4 सेंटीमीटर, ठीक है, ओके। अब क्वेश्चन पूछता है कि जो डी है ना वो मिड पॉइंट से कितना दूर है। मिड पॉइंट यहां जैसे होगा, यानी जो पूरा इस लाइन को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, मिड पॉइंट उसी को कहते हैं ना, यानी ये वाला भी 5 होगा, ये वाला भी 5 होगा, ठीक है। अब हमने बताना है मिड पॉइंट से दूरी डी की, ठीक है। अब यहां से यहां तक 4 है, फिर यहां से यहां, यहां तक कितना होगा 1, तभी तो यहां पे, अ, 5 बनेगा ना, तो बस यही हमने निकालना था, यानी second option is the correct answer. यहां पे नया कुछ नहीं था, यहां पे सीधा आपने मिड पॉइंट से दूरी दिखा, देखनी थी, तो वो आप आराम से यहां से बता सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, ABC is a right angled triangle, right angle at B। यहां पे हम एक राइट ट्रायंगल ड्रा करेंगे जिसका एंगल होगा, राइट एंगल होगा बी पे, ठीक है। D is a point on AC such that AD is equal to 12 centimeter और यहां पे एक पॉइंट है D, AD है यहां पे 12 सेंटीमीटर, CD यहां पे है 16 सेंटीमीटर और ये जो BD है ना ये एंगल बाइसेक्टर है AB का, यानी कि एंगल B को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। यहां पे हमने पेरीमीटर फाइंड करना है ABC का। पेरीमीटर तब हम फाइंड करेंगे जब हमारे पास तीनों साइड्स होंगी, ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले AC कितनी है, यह है 28, यानी 12 प्लस 16, टोटल हमारे पास AC है 28, ठीक है। यहां पे हम एंगल बाइसेक्टर का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। वो क्या है, ये वाली साइड बाइसेक्ट हुई है ना, यानी AD upon DC, AD upon DC किसके इक्वल आएगी, ये आएगी, इसके साथ में है ये और इसके साथ में है ये, यानी AB upon BC, तो AB upon BC, ठीक है। इसको आप ऐसे लिख सकते हो ना, AB upon BC is equal to AD कितना है, AD आपके पास है 12, DC कितना है 16, ठीक है। तो आपके पास रेशो आई 12 रेशो 16, ठीक है। 4 थ्री जार 12, 4 फोर जार 16, यानी 3 रेशो 4, ये आपके पास रेशो निकल गई, ठीक है। तो आपके पास रेशो आएगी 3 ए बी, ए बी की रेशो है 3।
और इसकी रेशियो है 4, यानी ये यूनिट्स में है। ये आप ये मत समझना कि ये एग्जैक्ट लेंथ है, ठीक है। अब आपको निकालना है पेरीमीटर। देखो अगर ये हमारे पास 3 है, ये 4 है, जरा मुझे आप बताओ पाइथागोरियन ट्रिपलेट में 3 4 और क्या होता है, और हमारे पास होता है 5, यानी ये जो है ना एसी, ये हमारे पास 5 यूनिट होगा। पाइथागोरियन ट्रिपलेट से आपको पता चला अगर ये 3 यूनिट है, ये 4 यूनिट है, तो ये 5 यूनिट होगा, यानी ये रेशो की बात हो रही है, एग्जैक्ट लेंथ की बात नहीं हो रही है। तो एग्जैक्ट लेंथ इसकी 28 है, यानी 5 यूनिट्स इज इक्वल टू 28, तो 1 यूनिट की वैल्यू क्या आएगी, 28/5। ये हमने रेशो प्रोपोर्शन में बहुत डिटेल में किया है। 1 यूनिट की वैल्यू आ गई 28/5। अब आपको निकालना है पेरीमीटर। तो पेरीमीटर में अगर हम, अगर हम पेरीमीटर निकालेंगे यूनिट्स में तो कितना आएगा, 4 प्लस 3 प्लस 5। ये हमारे पास 5 यूनिट है, ये 3 है, ये 4 है। टोटल कितने यूनिट्स बनेगा, टोटल बनेगा 12, है ना। तो हम लिखेंगे 12 यूनिट्स। अब ये 12 यूनिट्स कब बनेगा, जब हम बोथ साइड 12 से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी हमारे पास आएगा 12 यूनिट्स इज इक्वल टू, यहां पे 12 से मल्टीप्लाई करो, 28/5 मल्टीप्लाई बाई 12, ठीक है। अब यहाँ पे इसको आप सिंप्लीफाई करो, इसको इसको मल्टीप्लाई करो, या फाइव वन जा फाइव, तो फाइव टू जार कितना होता है 10, फिर यहाँ पे फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू पॉइंट फोर बनेगा, ठीक है। अब 2.4 मल्टीप्लाई बाई 28 इसको करो तो आपके पास कितना आएगा 67.2। तो ये आपके पास आएगा रिक्वायर्ड आंसर। नेक्स्ट आपको मैं एक कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं, उसके बाद एक दो क्वेश्चन और करते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है, अगर ये हमारे पास एक ट्राइंगल है, ट्राइंगल ए बी सी, अगर आप यहां पे एक पॉइंट लोगे, यहां पे एक पॉइंट लोगे, यानी डी और ई, अगर आप इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करोगे तो यहां पे एक ट्राइंगल बनेगी ए डी ई। तो यहां पे area of triangle A D E, यानी ये जो छोटी वाली ट्राइंगल है upon area of triangle A B C, ये जो बड़ी वाली ट्राइंगल है ना ए बी सी, ये किसके इक्वल होगी, यहां पे आपने देखना है, ये जो कॉमन वाला एंगल है ना इस पे आपने फोकस करना है। कॉमन वाले एंगल से जो दो लाइनें निकलती हैं ए डी और A E, A D multiply by A E और यही आपने लंबी करनी है, A B into A C, A B multiply by A C. तो ये आपस में क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, ये आपको याद रखना है। Area of triangle A D E यानी छोटी वाली ट्रायंगल और पूरी बड़ी वाली ट्रायंगल ए बी सी, इनका एरिया क्या होता है, A D multiply by A E upon A B multiply by A C. ये भी कॉन्सेप्ट आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, काफी क्वेश्चन यहां से भी पूछे जाते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन है question number 18, in the given triangle P Q R. हमारे पास एक ट्रायंगल है, हम यहां पे ड्रा करेंगे ट्रायंगल पी क्यू आर, ठीक है। S and T are two points on side P Q and P R. S और टी ये हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, किस पे, पी क्यू और पी आर पे, ठीक है, respectively, such that P S and S Q, यानी हमारे पास एस, पी एस और एस क्यू ये किस रेशियो में है, थ्री रेशियो फोर, एंड यहां पे पी टी है six ratio five. If the area of, ये हमारे पास है क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, यहां पे इन्होंने क्वाड्रिलेटरल का एरिया हमें दिया है, यानी ये जो क्वाड्रिलेटरल है इसका एरिया दिया है वो है 177 centimetre square. Find the area triangle P Q R. ये जो बड़ी वाली ट्रायंगल है ना, ट्रायंगल पी क्यू आर, इसका हमने एरिया फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, छोटी ट्रायंगल और बड़ी ट्रायंगल को पकड़ो। आपने यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल दिया है, क्या दिया है उसके साथ आपका कोई लेना देना नहीं है। आप लिखो एरिया ऑफ छोटी triangle P S T upon area of triangle जो बड़ी ट्रायंगल है पी क्यू आर, ठीक है। तो ये आपके पास किसके बराबर आएगा, P S multiply by P T यानी three multiply by six upon P Q multiply by P R, ठीक है। बट आप एक काम मत करना कि यहां पे फोर लिखोगे, पी क्यू हमारे पास पूरी लेंथ है यानी four plus three seven, seven multiply by ये हमारे पास कितनी है सिक्स प्लस फाइव इलेवन, ओके, तो six three jar eighteen upon seventy seven, यानी हमारे पास जो पी एस टी जो छोटी ट्रायंगल है ये है एटीन और ये जो पूरी बड़ी ट्रायंगल है ये है सेवेंटी सेवन। अब हम देखेंगे ये जो क्वाड्रिलेटरल है ना एस टी आर क्यू, अब हम इसको देखेंगे जरा मुझे आप बताओ ये जो एरिया है ये किसके इक्वल है? अगर मैं आपको कहूंगा ये जो बड़ी वाली ट्रायंगल है, पूरी बड़ी ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में से अगर आप ये वाला एरिया निकाल दोगे तो क्या बचेगा आपके पास? ये वाला एरिया निकाल दो, यही तो बचेगा ना। इसका मतलब हम लिख सकते हैं जो क्वाड्रिलेटरल है ना एस टी क्यू आर, ये इक्वल है एरिया ऑफ पूरी ट्रायंगल यानी पी क्यू आर। इसमें से अगर हम माइनस करेंगे छोटी वाली ट्रायंगल यानी area of triangle P S T, तो ये वाला एरिया निकल जाएगा। अब छोटी का है 18, बड़ी का है 77, तो क्वाड्रिलेटरल का क्या आएगा? एस टी क्यू आर, वो आएगा 77 माइनस 18, सॉरी 77, तो 77 माइनस 18 ये आपके पास कितना आएगा? ये आएगा 59। अब देखो ये जो 59 है ना, ये रेशियो है, ये एग्जैक्ट नहीं है, एग्जैक्ट यहां पे इनने दिया है, तो इसका मतलब 59 यूनिट्स है ये, क्योंकि ये रेशियो है ना, तो रेशियो में यूनिट्स में आता है। तो इज इक्वल टू ये, ये एग्जैक्ट है, इसका मतलब ये दोनों इक्वल है। यहाँ पे एरिया गिवन है ना, एग्जैक्ट वाला और यूनिट वाला, ये दोनों इक्वल है। हम लिखेंगे 177, तो 1 यूनिट की वैल्यू आएगी 177 अपॉन 59। तो 59 वन जा 59, 59 थ्री जा 77, तो 1 यूनिट की वैल्यू आएगी 3। अब आपको निकालना है area of triangle P Q R, यानी एग्जैक्ट एरिया आपको निकालना है। तो यहां पे पी क्यू आर है 77 यूनिट्स, तो आपके पास 1 यूनिट की वैल्यू है 7, तो 77 यूनिट्स की वैल्यू आएगी 3 इंटू 77, तो ये आपके पास कितना बनेगा? ये आपके पास बनेगा 231 centimetre square. Hence B option is the correct answer. Next question, in the given figure if AD is equal to 3, AD हमारे पास है 3, DE है 4, उसके बाद AB पूरा इन्होंने लिया है 12, तो इसका मतलब ये यहां से यहां तक है 12। अगर ये यहां से यहां तक 7 है तो फिर ये बचेगा 5, क्योंकि टोटल 12 है। उसके बाद BF है 2, FG है 6 यहां से, फिर BC पूरा यहां से लेके यहां तक है 10, तो इसका मतलब ये कितना बचेगा? अगर 6 7 8 तो ये बचेगा फिर 2, G से C तक भी 2 है। यहां पे हमने वैल्यू फाइंड करनी है m अपान n, जहां पे m जो है क्वाड्रिलेटरल है F G D E ये वाली क्वाड्रिलेटरल, और n हमारे पास है बड़ी वाली क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, देखो यहां पे हमारे पास कितनी ट्रायंगल बन रही है, यहां पे बन रही है एक ये वाली ट्रायंगल यानी ट्रायंगल बी ई एफ, फिर बड़ी हो रही है बी डी जी, फिर इससे बड़ी हो रही है ए बी सी। सबसे पहले हम इन्हीं का एरिया निकालेंगे। ठीक है, तो हमारे पास आएगा पहले छोटी का पकड़ो, Area of triangle B E F, ठीक है, फिर रेशो ले लो, फिर नीचे आ जाओ बी डी जी, तो area of triangle B D और जी, फिर रेशो ले लो area of triangle A B C, A B C, क्योंकि इस वक्त हमारे पास तीन ट्रायंगल है, ठीक है। अब पहली वाली छोटी पे आ जाओ, तो छोटी में हमारे पास यहां से एंगल शुरू होता है ना, तो इन्हीं को आपने पकड़ना है, फाइव टू जार टेन, तो टेन रेशो, फिर इस पे आ जाओ बी डी जी, यहां पे फाइव प्लस फोर नाइन, ठीक है, और सिक्स एट, तो nine multiply by eight, nine eight jar seventy two, फिर रेशो। अब इससे भी बड़ी पे आ जाओ, तो ए से बी तक पूरी लेंथ है ट्वेल्व और बी से सी से सी तक पूरी लेंथ है टेन, तो टेन मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व आएगा वन ट्वेंटी। तो ये हमारे पास तीनों ट्रायंगल्स की रेशो निकल गई, रेशो ऑफ द एरिया. लेकिन यहां पे हमें पूछा है एम यानी क्वाड्रिलेटरल का, तो क्वाड्रिलेटरल का कैसे आएगा? अगर हम इस वाली ट्रायंगल को देखेंगे, ट्रायंगल बी जी डी, इस ट्रायंगल से अगर हम ये वाला निकाल देंगे, इसको निकाल दो तो ये वाला बचेगा ना, तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे area of quadrilateral F G D E, ये आएगा area of triangle B G D, तो ट्रायंगल बी डी जी और माइनस करोगे इसमें से ये छोटी सी ट्रायंगल यानी कि बी ई एफ। अब ये है 72 और ये है 10, तो ये हमारे पास आएगा 62, ठीक है। हमने क्या निकालनी है, रेशो इसकी यानी एम की, एम हमारे पास आया 62 यानी ये वाला 62, यानी ये हमारे पास आया, यहां पे मैं लिखूंगा 62 और अपान है बड़ी ट्रायंगल, बड़ी ट्रायंगल की कितना है 120, 120, तो 31 वन जार थर्टी वन टू जार सॉरी thirty one two jar sixty two और सिक्सटी टू जार वन ट्वेंटी, तो हमारे पास आएगा थर्टी वन अपान सिक्सटी, तो ये हमारे पास आएगा रिक्वायर्ड आंसर। अगर आपको समझ नहीं आ रही है तो बार बार रिपीट करो क्वेश्चंस को, जब आप क्वेश्चंस को रिपीट करोगे तो आपको समझ आ जाएगी। फिर भी अगर आपको कहीं पे भी कोई भी doubt रहता है आप कमेंट करिएगा, मैं वहां पे आपको अपना नंबर शेयर करूंगा। whatsapp पे मैं और ज्यादा जहां पे कोई भी कंफ्यूजन होगी मैं आपको आराम से वहां पे समझा दूंगा। आज का लेक्चर यहीं पे खत्म होता है, कल हम यहां से आगे कंटिन्यू करेंगे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।